अतंग वादी उसामा बिन लादीन के साथ कर रहे थे उसके बाद कहीं न कहीं उन्हें एक कड़ा जवाब मिला उनके मुझ पे तमाचा बजा उसके बाद वो शान्थ हो गए और उन्हें पता चल गया कि हिंदुस्तान के बारे में बोलने से उनकी हैसियत क्या है और क्या नही और उनकी हमारी हाव पार्कस्तान जीता है यह प्राव कि अप्राइब नहीं टो कि अखा हो उनकी हैसिती है हुआरे कश्मीर को ठारे की मतलग क्या आजी पार्कस्तान की अबंड़ जिए अबी भी पेजिए थे लिए इंडिया में खुद को बहुत अच्छीन के हमें दुबारा लावल हुटाची को भेजना चाहिए क्योंके बहुत अची रप्रेजेंटेटर है हमारा तो नहीं उठापाएगा आज पाकिस्तान के हलाद बुरे है तो सब लोग कुछ भी कह सकते हैं हिंदुस्तान के दिन क्या कहते हैं दुगनी राज दुगनी तरक्की क् हर बंदा बड़े पर फिलाय फिरता है लेकिन मुझे बताएं इन प्यूचर इन प्यूचर कहीं पे आपको पाकिस्तान का अगर फ्यूचर ब्राइट देख जाए तो क्या तब यही अलफाज होंगे हिंदुस्तान वालों के हाँ हमारी यही अलफाज होंगी अगर G20 मीटि क्षमीर में होई तो हम इन दूसान को कड़ा जवाब देंगे क्यूं भाई आपने दूसतान का ठेका लेके रखा ही म правильно ऐसा क्या है बड़ा अपके जवाब में जवाब में आज तक आपने हमें नहीं दिया थेचा को जना से राता है, या? वो आपकी वसियत ने जाइदात ने कहीं है? लोगोगो आपकी यह पाजादी चाहते हैं तुम लोगों को इजथ तारास में अरी क्या मतलब है? नहीं यार हमें पैसे से ट्रिप पे जा रहे थे लेकिन आप प्रोटोकोल नहीं दिया दुखेगा ना उनको वो प्रोटोकोल आपको देना चाहिए था हमने अपना फॉरंग मिनिस्टर भीजा और आप लोगों ने बस स्माइल दे के इग्लोर कर दिया ऐसे ऐसे तो नहीं ही उसको तो शायद आपको शायद पिर आप भूल गए होंगे कि आपके फॉरंग मिनिस्टर ने उनो में क्या किया था है ना तो एक बात तो मैं आपको बता देती हूं कि जैसी करनी वैसी भरनी उसको निकाला गया पहाड था पुरा लिथियम का अब आपने कहा कि ये ख़ब सोफ सकते हैं और अगर वह कुछ भी कर सकता है तो मैं तो यह चाहुंगी वाली बहुत घलत थी जब पाकिस्तानी केहते हैं ना चायवाल प्रियम बना भाग लगती है हिंदुस्तान वालों को अब अब देखो इसको पता है ना मुलों कैसे समालते है आप मुझे बनों चाय जो एक बार हमारे प्राइम मिनिस्टर नरिंदर जी की तुलना जो है वो आतंगवादी उसामा बिन लादीन के साथ कर रहे थे उसके बाद कहीं न कहीं उन्हें एक कड़ा जवाब मिला उनके मुँपे तमाचा बजा उसके बाद वो शान्त हो गए अर पता चल गया कि हिंदुस्टान के बारे में बोलने से उनकी हैस्यत क्या है और क्या नहीं है Secondly, मैं बोलूँ कि जो शक्स कभी पाकिसान में पला बढ़ा नहीं, इसको पता नहीं कि पाकिसान है, क्या माप पॉलिटेशन है, बाप पॉलिटेशन है, तो इसका क्या मतलब है कि पाकिसान का फॉरियर मिनस्ट्रों से बना देंगे, यहां से यह चीज प्रूव होती है कि कित जो मुझे उनकी दिखी थी और लिटरली जितने भी ट्वीट्स पे देखा था, उसके बाद तो उनके काफी जदा मीज भी बनी, बट बंदा आया, बंदे ने यहां पर अपना हमने जिस तरीके से उनका वेलकम किया, आफ्टर जब यहां से मीटिंग खतम होने के बाद जन जलिए आइसा क्या है लिखने आज तक आप में नहीं दी यहां अया जी हमने कि अशना के दया वी हएं 2 Malagi, 2 And, 같습니다. आज़ाद कश्मीर में लोग आटे चावलो की लाइन में लगके पांच लोगों की डैख हो गई, आज आज़ाद कश्मीर में लोग हिंदुस्तान के जंडे लहरा आ रहे है, तो वैसी आज़ादी का क्या पाइदा, वान मोर तिंग, यह हम बाद में डिसकस करेंगे, महवेश यहां पर पहले बिलावल जी की बात हो ली है तो बिलावल जी की बात ही जो statement सामने निकल के आ रही है he warned that कि उनको वहां पर नवाबो वाला treatment होना चाहिए अब हम तो शेक है नहीं भाई वो आएंगे तो हम उनके लिए दोबाई से कुछ ले के आएंगे या after that उन्होंने ऐसान तो किया नहीं उन्होंने अपना फर्ज नहीं भाया क्योंकि अगर 2015 में जब इंडिया और पाकिस्तान दोनों को SCO का member बनाया गया था तब यह उनकी जिम्मेदारियां थी और इस तरीके से हिंडुस्तान डिवलप कर रहा है कि SCO की मीटिंग सीधा हिंडुस्तान में की गई तो उनको आना पड़ा उनका फर्ज था जब वो स्टेज पे गए उनकी अपने स्टेट्मेंट सुनी और उनने क्या कुछ कहा मदब मैं इतना ज़्यदा वो हूँ यह हूँ मुझे मौका मिला यहां पर आने का आफ़र लॉंग टाइम बारा साल में कोई मिनिस्टर पाकिस्तान से हिंडुस्तान आया इसके बाद नमस्ते हुआ, स्माइल पास हुई, वेलकम हुआ, अब और वो क्या चाहते थे तो यह पाकिस्तान की खौँ है, यानि कि जिस देश में आप जा रहे हो, जिस देश में आपकी मीटिंग हो रही है आप का खा रहे हो, पी रहे हो, वहां पर ट्विटर पर आप यह भी लिख रहे हो कि मैं गोवा जा रहा हूं भाई, अब नहीं, अब नहीं रुकने वाला मैं गोवा तो वह पाकिस्तान की अवाम के पैसे से ट्रिप पे जा रहे थे, लेकिन आप लोगो ने प्रोटोकोल ने दिया दुखेगा ना हूंको, वह प्रोटोकोल आपको देना चाहिए था हमने अपना फॉर्न मिनिस्टर भेज़ा और आप बस स्माइल दे के इग्लोर कर द यहां पर आपको बता देती हूं हलांकि पता नहीं कहा है और बिलावल साफ का एक सीन है उनकी निगाहें कहीं और निशाना कहीं और होता है बहले ही वह पाकिस्तान के पैसे से आए उनको प्रोटोकोल आप मुझे बहलो रशिया का फॉर्न मिनिस्टर आया उनको कौन सा प् अब अगर आपके बिलावल साहब नवावजादे हैं बाहर मुलक में पड़े लिखे हैं माना कि उनकी अंगरेजी अच्छी है लेकिन इसका यह मतलब तो नहीं है कि वो अपने ससुराल आ रहे हैं तो उनने पूजा जाएगा नहीं नौरमली जैसे सबको ट्रीटमेंट मिल उनको भी मिला लेकिन अगर भाई तुम में दम है हर बार तुमने हिंदुस्तान को चेतावनी जंग का एलान किया जंगे की उसके बाद क्या हुआ हर जंग में आप लोग हारे चाहिए वो कोई सी भी वार हो आपको शाइग 1971 की आरोगे जिस टाइम 96,000 सैनिकों ने स्टंडर किया था वो एक बहुत बड़ा समाचाग है इन आप और जंग में आप अुर्फाना जी घुटिपार्ट बात आपको किसें का पाकस्तान हाहा था अब हमारी इस्ट्री खुल के देखें हर जंग में पाकस्तान जीत है जो डिलोग बार जहा रहा जीड़ा इस नहीं हो तो वो फुदी लिखी जाती है और फुदी आप करो कि आपके पाकिसान की एकॉनमी कहां पर है आप देखो किस तरीके से बूग से आज मरे जा रहे हैं आप यह कि गई कितनी है अशीर को पर गई हैं हम कश्मीरी हैं हम हजार बार यह बात बोल चुके हैं कि दिया सेफ इंडिया क्योंकि इस वक्त महब इस बार का बजट आपने देख़ा खाम कमीर ने क 194ion in और आप इनके बजट द द आब कश्मी का या उन पयोगे कीऊ ड़्ला लुट कोच मिवडेग का है कोजिए लगष करे डिल फिसीयल कुछ चूछ कर वडिशनों कोजिए twobet कि भाई हम लोग यहां पर safe and secure है हमारा सब कुछ अच्छा जल रहा है हम खा रहे हैं पी रहे हैं चल रहे हैं बात कर रहे हैं कम से कम इतनी महंगाई तो नहीं है ना मतलब लड़ तो नहीं रहे हैं हम रोड पे निकल के या आज हम हिंदुस्तान के जंडे जो आपके आजाद क कि कश्मीर में रीसिंट के मैंने एक statement देखिए मौला ने आपकी जो पाकिसान की Muslim community है उन्हें कहा के Modi है तो मुमकर है तो क्यों कहा हिना रुबारी जी की statement निकल के आए कि कश्मीर हमारा कश्मीर नहीं है या वो मसला उनके पास है सो यह जो statement आप ही के पाकिसान की निकल के आ रही है और महवेश मैं आपसे एक सवाल पूछती हूँ आप मुझे बताओ as a journalist मेरा भी हख है बले ही मैं आपकी guest तू लेकिन आप मैं पूछूंगी आपसे मेरा सवाल आपसे यह है कि आप देखो कि Pakistan को दूश्मनी मुलग कह रहा हो, मीडिया की बात अलग है हमारा मीडिया भी करेगा आपका मीडिया भी करेगा वो लोग तो चलता देगा लेकिन लैकिन ऑफिशल एंद एथिकल इनसान जिसके पास knowledge हो जिसके पास कोई पावर हो वह क्यों पॉलिटिशन्स टेररिस्ट को लेते हैं पाकिस्तान को ये तो कोई पुरानी बात नहीं है ये भी कुछ रोल पर हमारे फॉर्ट मिनिस्टर ने साफ साफ ये बात कही कि इस मीटिंग का मेंन मोटर है कि हम टेररिजम को यहां पर स्टॉप करेंगे तो वहां पर तो थी बाल जी का नहीं लिया हमने या ऐस के ंग साफ पाकिस्तान के हमे साहिट साथ पाकिस्टान को इस भी आब शाहए ゃहां या उओ प्लाट्पोम पर यह है दिलूर्श जिस हिसाब से आप लोग हरकते करते हैं, I'll tell you one thing देखिये, मैं आपको वहाँ पर फिर से पहले आप मेरी बात मत काडिया, आप सुनिये, जब वहाँ पर मीटिंग होई, तो मीटिंग में ये बात कहा गया, कि तो हम टोटली स्टॉप करेंगी, तो हमने परस्नली बिलावल जी को तो नहीं कहा न, हमने वहाँ पर जितने फॉरिंग मिनिस्टर आए थे, जितनी भी कंट्रीस से आए थे, हमने सब को कहा, लेकिन अगर कोई बंदा परस्नली उसको ले ले, वहाँ पर गोवा में इंजॉई किया, ठीक ठाक रहे, खुशी से रहे, उसके बाद पाकिस्तान जाके अपनी, उसी शकल में आ गए, जिस शकल में वह थे, आप मुझे ईक बात बताओ, आपके पाकिस्थान में नेपटिजम इतना क्यूंअआ, आप प्राइम अनुच्टर जी की क्यों जुनकी थीजी ठीक है। मतलब क्या यार मैविश्ट वाइविश्ट पाकिस्तान समझ नहीं आ रहा हूँ मेरी बास अभी जैसे आपने बात की के काश्मीर बहुत बहुत देवलोप्मेंट की तरफ जा रहा है काश्मीर के अंदर अभी तरफ जाए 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 जीट्वेंटी और बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्स लग एक ना बड़ा बजट निकला ऐसी ही एक ख़ब कुछ रोज पहले बहुत जादा सुरुखियों में थी हैडलाइट में थी कि लीथियम निकला है कश्मीर फ्यूचर ब्राइट होगा और उसके बाद बेकुल आग की चंगारी जैसे बुच सी जाती है इस तरह उस ख़ब को दबा दिया गया और उसके बारे में कोई नबात हुई ना किसी प्लाटफॉम पर जिकर हुआ मुझे बताओ क्या ऐसी जो ख़बरे निकलती है कि अब यह है तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि पहली बात तो जलाने की तो कोई बाती नहीं है क्योंकि जो लोग हमारे लेवल में ख़ड़े नहीं हो सकते हैं उन लोग को जला के कोई फाइदा नहीं है जब से आर्टिकल 370 हटा है तब से यूनिन टेरिटरी अपना जमू कश्मीर है अं लग है तो यहां पर कश्मीर में नहीं बलके जमू में लिथियम निकला गया ग्राइव हम पाहर था जमू पूर लिथियम का अवोज अपने कहा कि लिए सिर्फ आर्टिकलरश आर्टिकल रिभिग जो हैं वहं बात करें तो इस वए में जो प्रोड़क्त है उसको निकाला गया पहाइड था निथियम का अविसली अब आपने कहा है कि यह ख़ड़े सि और सेविंग कुछ चीज होती है किसी वो कोई इंग्लिश का वोर्ड है इसका मतलब है कि किसी चीज को बचा के रखना और वो कब इस्तमाल करना है कैसे इस्तमाल करना है वो तो नहीं को पता होगा एंड वन मोर फिंग आफ्टर लीथियम लीथियम के बाद जो कश्मीर में आपने देखा कि अलेक्रिक ट्रेन का जिकर हुआ होगा या फिर और भी बहुत साथी स्मार्ट सीटी प्रोजेक्ट्स तो इतने लगाए जा रहे हैं तो उसका पैसा तो पाकिस्तान वाले हमें तो यही पैसा होता है कि आप किस तरीके से उस पैसे को उस लिथियम को आप करेंगे इस अच्छर रिसोर्स बहन मेरी हर जगा से मेरेगा आप देखोगे ना अलमोस्ट अगर खोजने पर आये ना मैं आपको बता दू कि बता दू कि बिटिस की जो हिस्कोई आपने बोला हर का मेरे आप कि अच्छा मेरी कार लोगों कि अच्छा मेरी देना बन करी है और ल Boss Union कि मीच कि खोगों कि अच्छा आफ यह दुगेे लोगों के साथ की ना क्या देनगे घिए ट्क्रिये ना कि अछ़आ पूरिय टए लोगी तो रहे हैं वैने कभी आप पर सवाल उठाया, छोड़िये, मैं वह बात भी छोड़िये, आप लोग बोलतो हो के हमें वह वहला कश्मीर जाए हिंदुस्तान का कश्मीर चाहिए, यहाँ पर कश्मीरियों को क्या चाहिए वह आप लोगो वह नहीं जाना है आपको, ठीक है, आपके मीडिय उसे अजादी के लिए तो लट रहे हैं सुनते उन्हीं लोगों की हैं जिनके पास दिमाग होता है बात करने का या जो अपना सर फालतु में ना पटकेंगे जो अपना सर जो अपना सर किसी सेंस्वाली चीज को लेकर पटकेंगे रट लगाके बैठे हुए थै यासीन मलीक जी की तरह क्या आप उन कश्मीरियों से बात करते हो कि आपने आज कश्मीर के यूज को नहीं देखा ठीक है अगर आपको इतना ही कश्मीरियों आपको लगता है कि वह नहीं है तो मैं आपको अधार कार्ट दिखा देती हूं वहाँ पर बड़े-बड़े शब्दों में लिखा है कश्मीर, तो मैं भी कश्मीरी हूँ, आपने जितने इस टाइम कश्मीर से लोगों को बुलाया है, उनका इंटर्व्यू किया है, वो लोग क्या बूलते हैं, आप देखो कि मीडिया क्या बोल रहा है कश्मीर का, लोग किस चीज को खुश हो रहे है, जो काम सरकार कश्मीर में नहीं कर रही है, वो हमारी इंडियन आमी वहाँ पर कर रही है, बच्चियों के लिए कोचिंग सेंटर, सथभावना के थ्रो बच्चों क पर रहे हैं, नहीं ना, तो यह क्या है, मतलब इतना सब, इतनी फैसलिटी होने के बाद हम क्यों यह बात बोलेंगे कि हमें आजाद करो, और वन मोर तिंग, आजाद किस लिए, अगर हम आजाद हो भी जाते हैं, तो हम पाकिस्तान जैसे मुलक में तो कभी नहीं आएंगे, क्योंकि जो इन्सान अपने मुलक को नहीं समाल सकता, जो पाकिस्तान खुद को नहीं स्टेबल कर पा रहे हैं, जो आपने पीयोके को नहीं समाल पा रहे है, जिसे आपलोग आजाद कश्मीर, आजशों अगर के चमीर, आज़ाद के था स Nous तो हमें क्या खाक समालेगा? हमार इन फ्यूचर, इन फ्यूचर कहीं पे आपको पाकिस्तान का अगर फ्यूचर ब्राइट देख जाए तो क्या तब भी यही अलफाज होंगे हिंदुस्तान वालों के हाँ हमारी यही अलफाज होंगी और अगर आपका फ्यूचर कभी 10 साल, 20 साल, 30 साल, 40, 50, 90, 100, 200 साल में अगर कभी आपका फ्यूचर ब्राइट लगा हम लोगों को Unfortunately, हम खुदा के आगे निमास पढ़के आपके लिए दुआ करके यही बोलेंगे कि बस इनका फ्यूचर अब ऐसा ही होना चाहिए हम नहीं सुनना चाहते के रमजान में फिर से Fire 4 के लिए लोग रोड पे निकले और पा शलोगों की जान गयी हम नहीं सुन ना चाहते है यह बार Pit हम नहीं सुनना चाहते के आज मिनिस्टर्स तो अपने घरों में बैठे हैं उनके बच्चे आज फॉरियन में पढ़ रहे हैं, यह नहीं सोना चाहते हैं कि बच्चों रोड पे निकल के बीख मांग रहे हैं, प्रिसंटल आपने साउदी में कितने बिखारी पकड़े गई पाकिस्तान से, आपने स्टेटमेंन देखी, नहीं देख्योंगी तो गो थो, अब देखो, लिए हैं इसा है एक लोग लिए पकड़े गई, यह थाओ, हैं व्पाकिस्तान के तो, प्टेटमें भाई देखो डूल पहारा हैं इन्डिया के लाट के लिए हैस्टी भी है हमारे कश्मीर को वह रखने की तो, मतलब क्या पात करते यह पाकिस्तान के लोगई लाओल भूट जी भेज़े भेज़े है एंडिया भूट ऑच्छ तरीकाँ एंडियारी कि अपर्जाग करने के लिए पर्फेजाद बेहं कि अपर्डू पर्फिछ्तन है बिखने है थे कि आप सिर्फ एक शो यू यू इख भी इस परफेक्ट बहुता है इस थरीके से आप प्रेसंटेशंट बहुत धूंगा अगर मैं जाओंगे लिए दुबै्या दुबाइ या काई ने गए-टो मेहां अगर मेरा जस थरीके से वे थोड़ी से उसमें अंग्रेजी सही हो जाए तो इसका यह मतलब निया कि मैं अच्छा रिप्रेजेंट करूंगा अपनी कंट्री को पर देंगेंः कि अपने लुगत करता है जिसमें प्राइम मिनिस्टर आंगे हैं अपर करने हैं थो आपके रह एक बार हमारे यहां आएं हाथ लाएं वह अपना फ्रेंडशिप का हम लोग भी यहां से हाथ लेके जाएं और हिंदुस्तान और पाकिस्तान में दोस्ती हो जाएं I don't want any type of controversy like जो पाकिस्तान की लोग बनाते हैं जो हिंदुस्तान का media बनाता है मैं उस चीज़ में बात नहीं करूंगी मैं एक कश्मीरी पत्रकार हूँ मैं कश्मीर से बिलॉंग करती हूँ मैं कश्मीर की citizen हूँ मुझे पता है कश्मीर में क्या चल रहा है और मुझे पता है कि journalism क्या होता है So मैं चाहती हूँ कि जब भी आएं कश्मीर के मसले को side रखके अपने हाथ बढ़ाएं दोनों में अच्छे तरीके से बातचीत हो और आगे के future के बारे में सोचे क्योंकि Pakistan का future bright होगा अगर वो हिंदुस्तान के साथ होंगे लेकर अगर वो अकेले ही यहां पर रहके वो आंटियों का scene देखा है पाकिस्तान का तो PM ही लड़ खड़ाते फिर रहे हैं कभी कोई कह रहे हैं गलावल बिनेगा इसमिता से किश्मीर का मुद्धा लेकर इंडिया पहुंचे अवाम कह रही है कि इम्रान कान बनेंगे मगर हमारे जो current politicians हैं वो बजद हैं कि हम ही रहेंगे तो मुझे पिताएं कहां देख रहे हैं आप हमारी political stability को कहां बनेगा upcoming PM यार सबसे पहले जो आपने खुदी बोल दिया मतलब आप सवाल भी कूछती हैं आप जवाब भी दे देती हैं खुदब खुदी तो आपने खुदी बोल दी कि आप लोगों के अंदर वो है नहीं रिलेशनिशिप ना मतलब आप लोग खुद के अंदर नहीं पता है कि हमें करना क्या है आप लोग अभी खुद नहीं सोच रहे हमें कंटी के डिसिजन कहां तक लेना है तो हम कौन होते हैं कमेंट करने वाले but the thing is that मैं आपने जॉर्नलिस्म के कि अगर मैं यह डिसाइड करूं कि यार फ़ला बन सकता है या फ़ला नहीं मैंने साथ में यह भी क्लेरली बोला कि बलावल भुटो जी क्यूंके एलेक्शन तो कश्मीर की वेस पे पक्के होते ही होते हैं यह एक फैक्च्छल सी चीज है हमेशा को नजर आता है तो बलावल भुटो जी जाके कश्मीर कश्मीर इतने टाइम से इस लालच में कर रहे हैं कि शायद मैं बलूंगा करंडली जो नवाज शरीफ शवाज शरीफ लोग हैं उनकी नजर में यह है कि यार हमने इतना अर्दा गुजा रहा है हमने जो है ना नसल द जो एक अलग नजर से देख रहा होता है कि अच्छा यह यह चल रहा है इस घर में तो अब देखते हैं सरवरा कौन बनता है तो क्या वीन है आप लोगों का जो साइड पर पेट देख रहा है तो पाकिस्तान है अगर वो एक क्रिकेटर को प्राइम मिनिस्टर बना सकता है औ इसको पता है गुलत कैसे समालते हैं आप मुझे बलो चाय वाला इस टाइम प्राइम मिनिस्टर है आठ साल होगे बंदे को हुकुमत करते ही हुए अभी उसकी सरकार से सब खुश है बेचारे क्रिकेटर को बना दिया उसको पता नहीं देश कैसे समालना तो उसक्या समाले सब्सक्रIn遊戲 को अधार के इसे स लिए प्रकारा को सब्सक्राइब क्या स्विक है यह रूपियर को पठा़ ए और हम एक सी काब अधिय में डरे देख नहीं कि आधिकम हो एया तब उसशनी को कैसे का प्रोलि एक्टिशन को सब्सक्त चर्णे को कैसे सब्रीग करते हैं लो प् पाकिस्तान के प्रड़्सतान में क्या चल रहा है। मुझे लगता है कि मैं हविसट आप को प्राआम मेनिस्टर बन जाना चाहिए, मैं अपने पॉइंटा ज्नीजा भी से कहूंगे, आप को पता है क्या करना है, क्या करना है कैसे करना है? चलो आप राइमनिश्टर बनेंगे, हमारी ट्रिप्स तो फ्री रहेंगी पाकिस्तान की, बड़ा खौब है पाकिस्तान आने का, और क्या कर सकते हैं, आप बुलाओगे तो हम आएंगे